मोटर व्हीकल बिल जल्द ही कानून की शक्ल लेने जा रहा है और इसके बाद रोड रूल्स तोड़ने पर 10 गुना तक जुर्माना भरना पड़ेगा। सड़क दुर्घटना में कमी लाने के मकसद से तैयार किया गया मोटर व्हीकल बिल बुधवार को राज्यसभा से पास हो गया और राष्ट्रपति के दस्तखत के बाद सड़क पर मनमानी करना बहुत भारी पड़ेगा। सामान्य चालान होने पर पहले सौ रुपए का जुर्माना होता था और अब इसके लिए पाँच सौ रुपए चुकाना होगा। लाइसेंस के बिना ड्राइविंग करने पर पाँच सौ रुपए जुर्माना या तीन महीने तक जेल या फिर दोनों का प्रावधान था और अब पाँच हजार रुपए जुर्माना या तीन महीने तक की जेल या फिर दोनों हो सकता है। दोबारा पकड़े जाने पर दस हजार रुपए जुर्माना या एक साल तक की जेल या फिर दोनों हो सकते हैं। वहीं रैश ड्राइविंग करने पर यानी गाड़ी तेज चलाने पर पहले पाँच सौ रुपए जुर्माना था या तीन महीने तक जेल या दोनों हो सकते थे, लेकिन अब पहली बार पाँच हजार रुपए जुर्माना या तीन महीने तक जेल या दोनों, लेकिन दूसरी बार पकड़े गए तो दस हजार रुपए जुर्माना या एक साल तक की जेल या दोनों हो सकते हैं। ड्रंक एंड ड्राइविंग के लिए पहले दो हजार रुपए तक का जुर्माना था और अब इसके लिए दस हजार रुपए जुर्माना चुकाना होगा। पहले सीट बेल्ट नहीं लगाने पर सौ रुपए फाइन लगता था और अब एक हजार रुपए लगेगा। हेलमेट नहीं पहनने पर पहले सौ रुपए जुर्माना लगता था और अब एक हजार रुपए जुर्माने के साथ तीन महीने तक लाइसेंस रखने पर अयोग्य घोषित किया जाएगा। ड्राइविंग के वक्त फोन का इस्तेमाल करने पर पहले एक हजार रुपए चुकाने होते थे, लेकिन अब पाँच हजार रुपए चुकाने होंगे। वहीं नाबालिग को गाड़ी चलाने दी गई या नाबालिग ने एक्सीडेंट किया तो इस पर अभिभावक को तीन साल तक की जेल होगी। राज्यसभा से मोटर व्हीकल संशोधन बिल पास हो चुका है, लेकिन देखना होगा कि सड़क हादसों पर रोक लगाने के लिए सरकार की तरफ से उठाया गया ये कदम कितना कारगर साबित होता है। R9 TV के लिए आशिमा त्यागी की रिपोर्ट।